नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं हूं कृष्ण सर और Up Bright Classes में आपका स्वागत करता हूं। गाइस, हम consumerbehaviour के ऊपर बात कर रहे थे और लास्ट वीडियो लेक्चर में मैंने आपको समझा दिया था कि कंज्यूमर जब मार्केट में जा रहा है एक सिंगल कमोडिटी परचेज करने तो उसका इक्विलिब्रियम कैसा होगा, और जब वो मार्केट में जा रहा है एक से ज्यादा कमोडिटीज परचेज करने तो उसका इक्विलिब्रियम कैसा होगा। वहां तक हमने बात कर ली थी। अब देखिए, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो है law of equi marginal utility. देखिए फ्रेंड्स, जो हमने मल्टीपल कमोडिटीज का केस पढ़ा था वही था law of equi marginal utility, जो आपको लास्ट वीडियो क्लास में बताया गया था। देखिए गाइज, अगर आपने पिछले वीडियो लेक्चर नहीं देखे हैं तो ये वीडियो लेक्चर मत देखें, अपना फोन लैपटॉप बंद कर दीजिए, ये क्लास आपके किसी काम की नहीं है। लेकिन अगर आपने सारे पिछले लेक्चर देखे हैं तभी ये काम आप, ये क्लास आपके लिए काम की रहेगी, सिग्निफिकेंट रहेगी। हम बात करेंगे law of equi marginal utility के बारे में आज, जो हमारी क्लासिकल अप्रोच है उसके बारे में। क्लासिकल अप्रोच यानी कि जो पुराने इकोनॉमिस्ट थे, जो मार्शल की अप्रोच थी, हम उसके बारे में बात कर रहे हैं कि law of equi marginal utility Marshall ने क्या अप्रोच दी थी, इसके बारे में बात करते हैं। ठीक है, वैसे मैं आपको बता दूं तो लास्ट वीडियो लेक्चर में मल्टीपल कमोडिटी का क्या केस था जिसमें हमने एप्पल, मैंगो और ऑरेंज लिया था, वही law of equi marginal utility था। उसके ऊपर हम मॉडर्न अप्रोच में अलग से फेर बात करेंगे और आज हम बात करेंगे केवल क्लासिकल अप्रोच के बारे में जो मार्शल ने दी थी, मार्शल के अप्रोच के बारे में बात करेंगे। देखिए, हेडिंग है हमारी law of equi marginal utility. अब देखिए, आप में से जितने भी स्टूडेंट कोई ऑब्जेक्टिव पेपर दे रहे हैं, ऑब्जेक्टिव एग्जाम दे रहे हैं, उनके लिए बहुत काम का है कि ये जो अप्रोच है दी, किसने दी थी? मार्शल ने, प्रोफेसर मार्शल ने। और इस law of equi marginal utility के कई और नाम भी हैं, उसके बारे में मैं आपको बताना चाह रहा हूं। यहां पे क्या नाम है देखिए, law of substitution. Law of substitution आपको याद हो जाना चाहिए। Law of Maximum Satisfaction, यह भी आपको याद हो जाना चाहिए। Law of Maximum Satisfaction. In general, law of equimarginality, law of substitution and law of maximum satisfaction, ये सबसे ज्यादा चलने वाले नाम हैं, आपको याद होने चाहिए। Law of consumption, law of consumption भी बोलते हैं, law of economy and law of indifference, law of proportion, तो बहुत सारे नाम हैं, आपको ये ध्यान रखना है। Specially law of maximum satisfaction, law of substitution and law of equimarginality, ये तीन नाम जो है सबसे ज्यादा फेमस है, आपको यह याद रहने चाहिए। अब देखिए क्या लिखा है, law of Maximum Satisfaction. जब भी हम इस तरीके का रूल पढ़ते हैं तो हमारी एजम्पशन ये होती है कि जो कंज्यूमर है वो रैशनल है। कौन होता है रैशनल कंज्यूमर? जो अपने सेटिस्फैक्शन को मैक्सिमम करना चाहता है, उसको हम बोलते हैं रैशनल कंज्यूमर। तो अगर आपकी बात करूं, मेरी बात करूं या किसी भी रैशनल कंज्यूमर की बात करूं, तो हर एक कंज्यूमर अपने सेटिस्फैक्शन को मैक्सिमम करना चाहता है। वो उसी ऑप्शन को ऑप्ट करेगा, उसी कमोडिटी को चूज करेगा, उसी यूनिट को कंज्यूम करेगा जो उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन दे रही हो, वो वहां जाएगा। इस बेसिस के ऊपर मार्शल ने, क्लासिकल इकोनॉमिक्स ने अपनी एक अप्रोच दी। एक और बात, ये जो law of equi marginal utility है, इसको बोलते हैं सेकेंड लॉ ऑफ गॉसेन। याद है H H Gossen, German economist, बताया था एलडीएमयू जब पढ़ाया था law of diminishing marginal utility, उसको क्या बोलते हैं? फर्स्ट लॉ ऑफ गॉसेन। और law of equi marginal utility को क्या बोलते हैं? Second law of Gossen. 11th वाले स्टूडेंट्स को सब्जेक्टिव पेपर देना है या ग्रेजुएशन वाले बच्चों को सब्जेक्टिव पेपर देना है, इतना ज्यादा उनके लिए रेलेवेंट नहीं है जितना ऑब्जेक्टिव एग्जाम जो देने वाले बच्चे हैं, जिनके सिलेबस में माइक्रो इकोनॉमिक्स है, Consumerbehaviour है, उनके लिए ये सारे नाम, सेकंड लॉ ऑफ गॉसेन, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, तो मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन के बारे में बात करते हैं और क्यों इसको Equi Marginal Utility बोलते हैं इसके बारे में भी बात करते हैं। देखिए आप यहां एक टेबल को देखिए, टेबल बनी हुई है आपके सामने, जिसमें जो पहला कॉलम है वहां हमने लिखा है यूनिट्स ऑफ कमोडिटीज 1 2 3 4 5 6। ठीक, सेकंड कॉलम में हमने लिखा है वीट, वीट से मिलने वाली marginal utility, marginal utility obtained from wheat 50, 45, 35, 25, 15, 8। Hypothetical है, मतलब मनगढ़ंत है, माना गया है, हाइपोथेटिकल है सारा खेल। आप जानते हो utility can not be measured, but जब तक हम मार्शल के स्कूल में हैं तब तक हम मानकर चलेंगे यूटिलिटी को मेजर किया जा सकता है। क्लोथ, क्लोथ से मिलने वाली marginal utility हमें दे रखी है यहाँ पे, M U obtained from cloth 40, 25, 20, 13, 5 and 3। हम ये मानकर चलते हैं वीट की एक यूनिट खरीदते हो एक रुपया खर्च करना पड़ता है, क्लोथ की एक यूनिट खरीदते हो एक रुपया खर्च करना पड़ता है। ठीक है, और जो कंज्यूमर है उसके पॉकेट में है कितना, छह रुपया है टोटल। कितना रुपया लेकर गया कंज्यूमर? छह रुपया लेकर गया है, उसकी जेब में छह रुपए है, यानी वो मार्केट में गया है, एक यूनिट क्लोथ की खरीदता है तो एक रुपया खर्च करता है, एक यूनिट वीट की खरीदता है तो एक रुपया खर्च करता है वो, और टोटल उसकी जेब में छह रुपया, यानी वो छह से ज्यादा खर्च नहीं कर सकता। और हम ये मानकर चलेंगे कंज्यूमर रैशनल है, वो अपना पूरा बजट यूटिलाइज करेगा, छह के छह रुपए खर्च करेगा और उस छह के छह रुपए में जो उसका मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन हो सकता है वो गेन करेगा। ठीक है, अब बात करते हैं, देखो ध्यान से देखिए इधर पहली यूनिट की बात करते हैं। वो पहली यूनिट किसकी खरीदेगा, वीट की खरीदेगा या क्लोथ की खरीदेगा? अगर वो वीट की यूनिट खरीदता है उसको कितना सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, 50 यूटिल्स, 50 यूटिल का सेटिस्फेक्शन मिल रहा है। और अगर वो क्लोथ की यूनिट खरीद रहा है तो उसको कितना यूटिल सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, 40 यूटिल्स सेटिस्फेक्शन मिल रहा है। वीट पे मिल रहा है 50 और क्लोथ पे कितना मिल रहा है, 40, बाकियों में तो इससे भी कम है। ठीक, तो किस पे खर्च करेगा वो, वीट पे या क्लोथ पे? पहली यूनिट, रुपए की पहली यूनिट किस पे खर्च करेगा वो? वो वीट पे खर्च करेगा। तो उसने खर्च की पहली यूनिट वीट पे, गेहूं पे। ठीक, अब उसको दूसरा रुपया फिर, फिर खर्च करना है, तो वो अपना दूसरा रुपया खर्च कौन सी कमोडिटी पे करेगा या दूसरी यूनिट किसकी खरीदेगा? अगर वो वीट दूसरी यूनिट के लिए या दूसरा रुपया खर्च करने के लिए वो वीट की तरफ जाता है तो उसको 45 यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन मिलता है। क्लोथ की तरफ जाता है तो उसको कितने यूटिल का सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, 40।
किस पे खर्च करना चाहिए, 45 के लिए या 40 के लिए जाना चाहिए? ऑब्वियसली आप रैशनल कंज्यूमर है, आप जानते हो कहां जाना चाहिए, 45 पे। यानी उसका जो सेकंड रुपया खर्च होगा वो भी किस पे होगा, वीट पे होगा। फिर तीसरी यूनिट की बात करें, जब वो तीसरी यूनिट खर्च करता है, तीसरा रुपया खर्च करता है, वीट से तो मिलेगा 35, क्लोथ से मिलेगा 40। अब 35 और 40 कौन ज्यादा, 40 ज्यादा। यानी अब वो तीसरा रुपया खर्च किस पे करेगा, क्लोथ पे खर्च कर देगा। समझे कि नहीं समझे बात को? तीसरा रुपया किस पे खर्च करेगा, क्लोथ पे, क्योंकि क्लोथ से 40 मिल रहा है और वीट से 35 ही मिल रहा है, तो क्लोथ पे खर्च करेगा। अब अगला रुपया जब वो खर्च करेगा फोर्थ यूनिट, तो वीट से कितना मिल रहा है, 35, और क्लोथ से कितना मिल रहा है, 25। अब कंपेयर कर लीजिए किससे ज्यादा मिल रहा है, वीट से ज्यादा मिल रहा है, तो वो फोर्थ यूनिट किस पे खर्च कर रहा है, वीट के ऊपर खर्च कर रहा है। फिफ्थ यूनिट की बात करें अगर हम, तो फिफ्थ यूनिट देखिए क्लोथ पे खर्च करेगा तो भी 25 और वीट पे खर्च करेगा तो भी 25, बिकॉज वो दोनों से बराबर है, ठीक है, किसी पे भी खर्च करो एक ही बात है, लेकिन बिकॉज वो वीट की 3 यूनिट ऑलरेडी खरीद, खरीद चुका है, ये वाली, ये वाली और ये वाली 3 वीट की यूनिट खरीद चुका है, और क्लोथ की एक ही है, तो अगला खर्चा वो किस पे करेगा, क्लोथ पे करेगा। यानी पांचवा रुपया जो खर्च करेगा वो किस पे करेगा, क्लोथ पे करेगा। अब जब सिक्स यूनिट खर्च करने की बात आएगी, वीट से मिल रहा है 25 और क्लोथ से कितना मिल रहा है 20, तो ये सिक्स यूनिट यहां खर्च होगा। यानी कहने का मतलब वो कंज्यूमर बाजार जाएगा, 4 यूनिट वो वीट की खरीदेगा और 2 यूनिट किसकी खरीदेगा, क्लोथ की। 4 रुपए यहां खर्च हो गए, 4 यूनिट खर्च किया और 2 यूनिट, 2 रुपए यहां खर्च हो गए, 2 यूनिट यहां खर्च कर दी। यानी पहला रुपया खर्च किया वीट पे, दूसरा रुपया खर्च किया वीट पे, तीसरा रुपया खर्च किया क्लोथ पे, चौथा रुपया खर्च किया वीट पे, पांचवा रुपया खर्च किया क्लोथ पे, और सिक्स्थ यूनिट जो रुपए की थी वो खर्च की उसने वीट पे। 4 यूनिट इसकी, 2 यूनिट इसकी। ये जो कॉम्बिनेशन है ये इसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करेगा। कैसे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करेगा वो देखिए, 50, 45, 35 एंड 25, इन सब की अगर हम टोटल कर लेते हैं 50, 45, 35 एंड 25 कितना होता है देखिए, ये 155 हो रहा है, यानी वीट से टोटल जो मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, 155 मिल रहा है, और क्लोथ से कितना मिल रहा है, 40 एंड 25, 65। टोटल कितना गेन करके आएगा वो 155 और 65 की टोटल कर दो तो टोटल कितना गेन होगा इसको देख लीजिए, 220 हो जाएगा। टोटल गेन कितना किया उसने, 220, 155 और 65, ये 220 हो जाएगा। यानी कि यही वो कॉम्बिनेशन होंगे जहां उसको मैक्सिमम गेन होगा। अब अगर इसमें आप कुछ भी चेंज करो, मान लो क्लोथ की 3 यूनिट कर लो और वीट की भी 3 यूनिट कर लो, तो टोटल सेटिस्फैक्शन लेस देन 220 रहेगा।
कोई भी इसके अलावा चार यूनिट वीट की और दो यूनिट क्लोथ के अलावा कोई भी कॉम्बिनेशन आप चूज करोगे तो कंज्यूमर को जो सेटिस्फेक्शन मिलेगा वो लेस देन 220 मिलेगा। लेकिन रैशनल कंज्यूमर क्या चाहेगा, उसके गिवन बजट में उसको मैक्सिमम गेन हो, तो वो 220 ही गेन हो रहा है, इसलिए वो चार यूनिट वीट की, वीट की और दो यूनिट क्लोथ की परचेज करेगा। सीक्वेंस क्या रहेगी, वो जब भी पहला रुपया या उससे अगला हर एक रुपया जब वो खर्च करने जाएगा तो वो उस यूनिट के पीछे भागेगा, उस कमोडिटी की यूनिट के पीछे भागेगा जो उसको मैक्सिमम दे रहा हो, गेन मैक्सिमम हो रहा हो। ठीक है, तो ये सीक्वेंस रही पैसा खर्च करने की। अब इसको हम एक डायग्राम से समझते हैं और जानना चाहते हैं कि इसको law of equi marginal utility क्यों बोलते हैं। इस रूल में मार्शल ने यह कहा था कि वो तब तक कंज्यूम करता जाएगा जब सारी कमोडिटीज से मिलने वाली यूटिलिटी बराबर ना हो जाए। ध्यान से देखो, जो लास्ट दो रुपए खर्च हुए थे, लास्ट के, लास्ट का जो पांचवा रुपया खर्च किया था वो किस पे किया था, क्लोथ पे कितना मिला था 25, और वीट पे खर्च किया 25, तो यहां आके दोनों बराबर हो गए तो वहां आके वो रुक जाएगा। देखते हैं, एक टेबल बनाई गई है और उसके डायग्राम भी बनाए गए हैं। ये डायग्राम जो है, ये डायग्राम है वीट के लिए और ये वाला जो डायग्राम है वो है क्लोथ के लिए। एक्स एक्सिस पे यूनिट्स हैं, ठीक है, वीट की यूनिट्स हैं और इधर क्लोथ की यूनिट्स हैं। अब देखो वीट की फर्स्ट यूनिट से कितना मिल रहा है 50, तो ये 50 पे लगा हुआ है। वाई एक्सिस पे marginal utility है 10-10 के गैप के साथ, 10 के गैप के साथ, 10, 20, 30, 40, 50। तो फर्स्ट पे 50 मिल रहा था, यहाँ 50 लगाया। सेकंड पे मिल रहा है 45, तो पॉइंट ये बॉक्स बन गया 45 पे, सेकंड यूनिट पे 45, थर्ड यूनिट पे कितना है 35 है, फोर्थ यूनिट पे कितना है 25 है, फिफ्थ यूनिट पे कितना है 15, पांच तक ही बनाया हमने। फिर क्लोथ के लिए बात करें तो फर्स्ट पे कितना है 40, सेकंड पे कितना है 25, थर्ड पे कितना है 20, फोर्थ पे कितना है 13 और फिफ्थ पे कितना है 5। तो इस तरीके से मिलने वाली यूटिलिटी अकॉर्डिंग टू एलडीएमयू, जब हम किसी कमोडिटी को कंटिन्यूअसली कंज्यूम करते जाते हैं तो मिलने वाला सेटिस्फेक्शन कम होता जाता है, कम होता जाता है, होता है कि नहीं होता है? तो ये कम हो रहा है। अब आप कहां आके रुके, आपने फर्स्ट यूनिट इसकी खरीद ली, सेकंड यूनिट इसकी खरीद ली, थर्ड खरीद ली, कितनी यूनिट खरीदी आपने कपड़े की? चार, सॉरी क्लोथ वीट की कितनी खरीदी? चार यूनिट आपने खरीदी वीट की, और क्लोथ की कितनी यूनिट खरीदी थी आपने? दो, एक और दो। ठीक, law of equi marginal utility का मतलब है कंज्यूमर सारी कमोडिटीज को तब तक कंज्यूम करता जाएगा जब तक सारे यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन बराबर ना हो जाए। तो देखिए जब वो फोर्थ यूनिट कंज्यूम करता है कितना मिल रहा है सेटिस्फेक्शन 25, और इधर इसकी सेकंड यूनिट कंज्यूम कर रहा है तो कितना मिल रहा है 25। तो ये हमने एक 25 के ऊपर हॉरिजॉन्टल लाइन बना दी, इसको बोलते हैं Equi marginal utility line. That is why it is called law of equi marginal utility. तब तक कंज्यूम करता रहेगा जब तक वीट से और क्लोथ से दोनों से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन बराबर ना हो जाए। 25, 25, फोर्थ पे 25 हुआ और यहां सेकंड पे 25 हुआ, तो ये वाला लाइन जो हो गया वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? Equi marginal utility लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो गाइज ये थी मार्शल की अप्रोच, जो क्लासिकल अप्रोच मान लीजिए, जिसके अंदर सबसे पहली बार जब Equi Marginal Utility को या सेकंड लॉ ऑफ गोसेन को या Law of Maximum Satisfaction को या लॉ ऑफ Substitution को जब समझाया गया तो इस तरीके से समझाया गया। लेकिन उसके बाद जो मॉडर्न इकोनॉमिस्ट है बोल्डिंग और उन्होंने जब अपनी अप्रोच दी थी तो वो मैंने लास्ट क्लास में आपको जो मोर देन टू कमोडिटीज का केस बताया था, एप्पल, मैंगो और ऑरेंज, वो वाली अप्रोच थी जहां इक्विलिब्रियम कहां होता था, M U X upon P X equals to M U Y upon P Y equals to M U Z upon P Z equals to M U M. ये तो ये मॉडर्न अप्रोच है। इस अप्रोच के बारे में मैं इस वीडियो लेक्चर में बात नहीं करूंगा, वरना वीडियो लेक्चर बहुत बड़ा हो जाएगा, लेकिन आज का वीडियो लेक्चर बहुत छोटा है, बहुत स्मॉल है, ठीक है। तो ये था क्लासिकल अप्रोच प्रोफेसर मार्शल का। नेक्स्ट क्लास में हम मॉडर्न अप्रोच के बारे में बात करेंगे, बोल्डिंग और जैसे जो इकोनॉमिस्ट थे जिन्होंने जो अप्रोच दी थी हम उसके बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए आप सारे वीडियो लेक्चर अगर आपने नहीं देखे हैं तो सारे वीडियो लेक्चर देख लीजिए। ये क्लासेस आपको consumerbehaviour समझाने में बहुत हेल्प करेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.